शहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर बरस मेले बतन पर मरने वालों का यही बाकी निशा होगा कि संकल्पिसां स्वतंतृता संग्राम के नायक अमर शहीद राजजिंद्र नाथ लाहिडी का आज पूरे सम्मान के साथ बलीदान दिवस मनाएगा उन्होंने आजादी के लड़ाई के लिए अंग्रेजी सरकार को खाल फेकने के लिए जो हिम्मत और साहस का परिच्चा दिया था वे आज भी हमारे देश के युवा वर्ग के लिए प्रेड़ना स्रोत है आपको उता दे कि बंगाल के बबना चले के मोहनपुर गाओं के रहने वाले राज़िदरनाथ लाहीडी का चन्म 23 चून 1901 में हुआ था और आठ साल की आयू में वे काशी चले आए जहां पर उन्होंने एमे के सक्षव अपराप्त करने के बाद देश को आजादी दिलाने का संकल पिया और संसादन और पैसो के आब हमें पड़ी हुई लड़ाई को खड़ी करने के लिए एक योचना बनाए जिसमें अश्वाक उल्ला खां राम प्रसाद बिस्मिल ठाको रोशन से हैं भी थे योचना बनाने के बाद 9 अगस्त 1925 को अपने काम को अंचाम दिया जिसे हम काकोरी हत्या कांड के नाम से जानते हैं वहें क्रांती कारी के इन चारों महा नायको को काकोरी कांड में अंग्रेची हुकूमत ने फासी के सज़ा सुनाई जिसके बाद महस 27 साल के उम्रों हैं अमर श्राइद राजचेंद नाथ लाहीड को 17 दिसंबर 1927 को सुबह 4 वजे गोंडा जिल में फासी दे दी गई वहें 19 से दिसंबर को अश्वाकुला खां सतकालीन फैसाबाद जिल राम प्रसाद बिसमिल और ठाको रोशन सिंग को गोरकपूर इलाबाद जिल में फासी दी गई अश्वाकुला खां की फासी के फंदे चुमते कही होई शायरी आज भी जेल की दिवारों पर कैद है सर फरोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है अमर शोहिद राजजिंदर नाथ लाहिडी ने फासी के फंदे को हस्ते हस्ते गली लगाया और कहा कि मैं मरने नहीं जा रहा हूं बलकि एक आजाद भारत के लिए पुनरचन मली ने जा रहा हूं वहीं आज उत्तर प्रदेश के गोंड़ा चुले की जेल में बलिदान दिवस के रूप में उनके राजजिंद नाथ लाहिडी के बलिदान को याद किया इस सबसर प्रदेश के बीरों और सुतंतता सेनानियों को स्तलामी वा सम्मानतिया किय आज 17 दिसंबर को ये पारंपरिक कारिकरम है जो जिला जेल गूंडा में हर साल मनाया जाता है यहाँ पर अमर शहीद राजयन नाथ लाहिडी जी को फासी हुई थी उन्होंने शहादत प्राप्त की थी उसी के उतलक्ष में ये कारिकरम होता है और यहाँ पर सुबा सुरव और सुल को बच्चे कि यहाँ याद किया है उनके आदर्शों पर चलने का प्रणा की है उनंकी जीवन से प्रणा लेते हुए आजाद भारत के हम लोग अच्छा कारिकरम होता है हभत चिताओं पर हर वर्स लगेंगे मेले वतन पर मिटने वालों का बाकी यही निशा होंगा मैं मरने नहीं बलकि आजाद भारत में उनर जनम लेने जा रहा हूँ यह लाइन है अमर सहीद डाक्टर राजेंद्र लाहरी की और आज ही की दिन उन्हें फासी दी गई थी हमारे पीछे आप देख सकते हैं वो जगह गून्डा कारागार परिशर में वो जगह जहाँ उनको फासी दी गई थी यही वो अस्थान है जो आज ही के दिन अंग्रेजों नो उन्हें फासी दी थी काकूरी कान में जो चार अब मुख्य नायत है राजेंद्र अमर सहीद राजेंद्र नात लारी अस्फाक उल्ला खां और राम परसाद बिश्मिल और ठाकु रोसल सींग लेकिन अगर हम दिखाना चाहेंगे साथी में अस्फाक उल्ला खां का जो लाइन उने कही थी जो आज भी जेल की दिवारों में कैद है सरफरोसी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजुवे कातिल में है ऐसे करांतिकारी जो लाइन थे आज भी इस दिवालों में कैद है जो एक युवाओं को कहीं न कहीं एक सुरूरता अप्रेण है एमकैन नूच चानल के लिए गोंडा से तुफाइल खान